For what I am live on this earth, मैं किस बात के लिए मैं जी रहा हूँ, ऐसा क्या है प्रभु? मेरे पूर्वज तो प्रभु तुझे जानते भी नहीं थे, बट ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने यीशु मसीह को अपनाया, आपने अपनाया, मैंने अपनाया। आइए प्यारो प्रभु से कहे कि प्रभु अगर आपने हमें आपके साथ जोड़ा है तो आपकी बातों को समझने के लिए हमें आपकी समझ दीजिए। आप, आपका आत्मा, पवित्र आत्मा हमें समझाने के लिए हमारे पास भेजिए। पवित्र आत्मा है हमारे भीतर, बट परमेश्वर का आत्मा वो है जो सत्य में अगुवाई करता है, वो हमारी अगुवाई सच्चाई में करता है और यही हमें हमारे जीवन के अंत तक चाहिए प्यारो। मांगे प्यारो, प्रभु से कहे। ऑनलाइन जितने भी लोग जुड़े हैं, आप सभी लोग अपनी आंखें बंद करें, आजू बाजू ना देखें, अपने आप को डिस्टर्ब ना होने दें, बट उस खुदावंत परमेश्वर की ओर अपनी नजरों को ले जाइए जो खुदा आपको चाहता है, जिसने आपको चुना है, जिसने आपको अलग किया है संसार से और अपना बहुमूल्य पवित्र नाम दिया है। मांगे प्यारो परमेश्वर, हम आपकी ओर देखते हैं, आपकी सहायता मांगते हैं। आज के वचन के लिए पवित्र आत्मा हमारी सहायता करे। यीशु का लहू यहाँ बैठे और ऑनलाइन जुड़े हुए हर एक व्यक्तियों के ऊपर, उनके घरों के ऊपर, उनके आसपास के वातावरण पर, यहाँ पर हम सभी पर हम लेते हैं और शत्रु की हर एक युक्ति को, शैतान की हर एक चालों को जो परमेश्वर के वचनों से हमें इग्नोर रखती हो या तो हमें अनजान रखने के कोई साजिश हो, यीशु के नाम में हम उसे तोड़ते हैं। प्रभु तेरा वचन सत्य है और सत्य को जब हम जानते हैं, उन जंजीरों को हम टूटती हुई देखते हैं जो हमारे जीवन में झूठ की है या तो कोई ऐसी सांसारिक ट्रेडिशनल से बनी हुई है। हम आज मांगते हैं हर एक रीति रिवाज के बंधन टूटे यीशु के नाम में। हमें एक लिविंग रिलेशनशिप में अभी बैठाकर पवित्र आत्मा आप समझाइए और सिखाइए प्रभु। यीशु का लहू हमारे ऊपर हम लेते हैं। आप कहे परमेश्वर से, प्रभु मुझसे व्यवहार करे, आपका आत्मा मेरी आत्मा के साथ व्यवहार करे, मुझसे बातचीत करे, मेरी आंखों को खोले। कहे प्यारो, मांगे परमेश्वर से मांगे। प्रभु वो है जो आपके लिए सब कुछ करता है प्यारो।
जब उसकी बहुमूल्य बातें हमें समझनी है तो हमारी स-, सीमित समझ शक्ति बहुत ही असमर्थ है प्यारो, क्योंकि उनकी बातें स्वर्गीय बातें हैं और पवित्र आत्मा के अलावा और कोई उनकी बातों को हमारे तक ला नहीं सकता है। प्रभु आपके हाथों में इन बहुमूल्य लोगों को हम सौंपते हैं, मुझ पापी को, निर्बल को आपके हाथों में रखते हैं। मांगते हैं परमेश्वर आपके अभिषेक में हमें अगुवाई करें और आपकी इच्छा को पूरा करें। यीशु मसीह के नाम से हम दुआ करते हैं, आमीन, आमीन। Hallelujah, praise the Lord. प्रभु की स्तुति हो। परमेश्वर के दास ने जो बातें बोली है प्यारो, आप ध्यान में लीजिए। बहुत आवश्यक है कि हम अपने आप को रीति रिवाजों में नहीं बांध कर बैठ ना जाए, क्योंकि ये बात हर एक मसीही के साथ घट सकती है। देखो, जब हम परमेश्वर के साथ जुड़ते हैं, बहुत अद्भुत है, बहुत अच्छी बात है, बट उस रिश्ते को कायम रखना वो हमारी ओर होता है। रिश्ता बांधना उसकी ओर से होता है, वो हमारी मदद करता है, बट उस रिश्ते में बने रहना, कायम रहना, वो हमारे हिस्से में है। सुन रहे हैं आप लोग? वो परमेश्वर ने हमारे ऊपर छोड़ा है। उन्होंने क्या बोला? तुम मुझ में बने रहो। बोलो, तुम मुझ में बने रहो। कहो, मुझे परमेश्वर में, यीशु में बने रहना है। यस, ये प्रयास हमारी ओर से प्रभु चाहता है। हालेलुया। घर पे हो, बाहर हो, नौकरी पर, बिजनेस पर, उठते बैठते या कलीसिया में हो। हमें ऐसा लगता है कलीसिया में आ गए ना, अब हम प्रभु के साथ जुड़ गए हैं, नहीं, भवन में बैठ गए सो अब हम पूरा कंट्रोल हमारे। बट प्यारो, ये हमारा सहयोग हमें देना पड़ता है यहाँ पर भी। क्यों? क्योंकि हमारा मन भटकता है। भटकता है कि नहीं भटकता है? है ना? हमें कहीं और विचारों में शैतान ले जाता है। सो इस बात को समझना बहुत जरूरी है कि हमें सहयोग देना है, हमें बने रहना है, है ना? पिछले एक महीने पहले कुछ बातें हमने सीखी थी, समझी थी, अगर आपको याद हो तो पता है। उसी विषय पर हम आज आगे बढ़ेंगे। अ, हाँ, ओके, ठीक है, उसी विषय पर हम आगे बढ़ेंगे। और, अ, अगर आज समय निकला है, पर जितना हो सकता है हम पूरा करने का प्रयास करेंगे। परमेश्वर हमें उन बातों के लिए अनजान रहे ये नहीं चाहता है। पता है कुछ कौन से विषय पर हम एक महीने पहले, मेरे ख्याल से 12 दिसंबर के आसपास और उससे पहले, पता है कुछ ऑनलाइन? हाँ, पवित्र आत्मा का बपतिस्मा, यस, परमेश्वर के लोगों का न्याय, Judgement of his people. नहीं, परमेश्वर के लोगों का न्याय कैसे होगा, किस प्रकार होगा, क्या होगा, कब होगा, नहीं, ये ये सब बातें हमारे ध्यान में होनी बहुत जरूरी है। अगर आप भारत देश में रहते हो, हम ये नहीं कहते हैं, कह सकते हैं कि भाई मुझे ये कायदा, ये लॉ के बारे में पता नहीं था, इसलिए अगर मैंने ये कायदा तोड़ा है मुझे सजा से आज़ादी मिल जाएगी ना। हो सकता है क्या ऐसा? हमें, हम लॉ से बंधे हुए, चाहे लॉ कायदा हमें पता हो या न हो, हम, हम उसके साथ जुड़े हुए हैं। जहां पर हमारी नागरिकता है, जहां पर हमारी सिटीजनशिप है, वहां के कायदे कानून हम पर लागू रहते हैं, चाहे हम उसको जाने या न जाने। हम किसी को मारकर, किसी की बेइज्जती कर कर नहीं, कोई हमारे खिलाफ केस करे और हमें पेनल्टी भरवाए, हम ये नहीं बोल सकते भाई मुझे पता नहीं था इसलिए गलती से हो गया। हमें उसकी कीमत चुकानी ही पड़ेगी। समझ में आ रहा है आपको? उसी तरीके से परमेश्वर के राज्य में भी कुछ कानून है, कायदे हैं जो हमारे जीवन पर, जो परमेश्वर के लोगों पर जारी है, लागू है। अगर हम उससे इग्नोर रहेंगे, अनजान रहेंगे, बहुत सारी गलतियां हम करते रहेंगे, हमें पता भी नहीं चलेगा। सो इसीलिए बहुत आवश्यक है कि हमें यह पता हो कि परमेश्वर के लोगों का जजमेंट, न्याय किस प्रकार होगा और कैसे हो सकता है, क्या होगा उस समय में, और किन किन आधार पर, किन किन बातों को आधार बनाया जाएगा हमारे जजमेंट के लिए। देखिए, दो लास्ट टाइम हमने सीखा था, दो तरह के लोगों का न्याय होने वाला है। आप मेरे साथ निकालिए यूहन्ना रचित सुसमाचार पांचवा अध्याय। यूहन्ना रचित सुसमाचार पांचवा अध्याय। पता नहीं उस समय भी टेक्निकल इश्यू यही संदेश को लेकर आया था। हर बार जब भी ये आता है, शैतान नहीं चाहता है कि हम इसके बारे में समझ पाए पूरे रूप से। यूहन्ना रचित सुसमाचार पांचवा अध्याय, देखो क्या कहता है। कौन वो न्याय करने वाला है? संसार के लोगों का और उसके लोगों का, परमेश्वर के लोगों का कौन करने वाला है? तो पांचवा अध्याय बाईसवीं आयत देखो क्या लिखा है। पिता मतलब परमेश्वर पिता किसी का न्याय नहीं करता, परंतु न्याय करने का सब काम पुत्र को सौंप दिया है। किसको? पुत्र मतलब यीशु मसीह। बोलिए यीशु मसीह। यीशु मसीह मेरा न्यायाधीश है।
है ना? वो आपके हर बुरे भले कामों का न्याय करेगा। सुन रहे हैं? ओके, आगे क्या लिखा है? 25वीं आयत पर से पढ़ते हैं। मैं तुमसे सच सच कहता हूँ, वह समय आता है और अब है जिसमें मृतक परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे और जो सुनेंगे वे जिएँगे। कौन? कौन? वो क्या होंगे? जिएँगे मतलब यहां शब्द क्या लिखा है? मृतक, जो मर चुके हैं, जो मर गए हैं। मान लो उस समय से पहले नहीं, आ, अगर हमारी मृत्यु हो गई है, हो जाती है, तो हम मृतक में होंगे ना, बराबर। हम जीव जिंदा लोगों में ही होंगे, बट हम हमारी सूच-, हम कौन सी सूची में होंगे? मृतक नहीं। तो यहां क्या लिखा है? जिसमें मृतक परमेश्वर के पुत्र का शब्द सुनेंगे और जो सुनेंगे वे जिएँगे। देखिए यहां क्या लिखे, जो सुनेंगे, मृतक सुनेंगे वे जिएँगे। समझ में आ रहा है? जो मृतक सुनेंगे वे जिएँगे। इसका मतलब है कि कुछ मृतक ऐसे जो नहीं सुनेंगे, उनको बहुत भारी समय से गुजरने की बारी है। देखिए क्या लिखा है, क्योंकि जिस रीति से 26 पिता अपने आप में जीवन रखता है, उसी रीति से उसने पुत्र को भी यह अधिकार दिया है कि अपने आप में जीवन रखे, वरन उससे 27वीं आयत न्याय करने का भी अधिकार दिया है। क्या दिया है? न्याय करने का अधिकार दिया है, इसलिए कि वह मनुष्य का पुत्र है। यीशु मसीह इस संसार में मनुष्य बनकर आए और मनुष्य बनकर जिए, और कैसा जीवन जिए? एक सामान्य इंसान की तरह जिए, बट निष्पाप और निष्कलंक जीवन उन्होंने जिया है ना। पाप का थोड़ा भी करप्शन उनके ऊपर नहीं हुआ था। वो पवित्र अर्पण चढ़ाया था, इसीलिए वो संसार के हर एक मानव के पापों को उठा सकते हैं। और लिखा है इसलिए अचंभा मत करो, क्योंकि वह समय आता है। देखिए लिखा है वह समय आता है कि जितने कब्रों में हैं वे उसका शब्द सुनकर निकल आएँगे। जितने कब्र में वे उसका शब्द सुनकर निकल आएँगे। अब ध्यान से सुनना, कितने लोग होंगे उस समय जिन्होंने भलाई की है वे जीवन के पुनरुत्थान के लिए। किसके पुनरुत्थान के लिए? बोलिए जीवन का पुनरुत्थान।
जीवन का पुनरुत्थान। कुछ मृतक जीवन के पुनरुत्थान के लिए उस आवाज को सुनकर उठेंगे। और लिखा है, और जिन्होंने बुराई की है वे दंड के पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे। जो बुरा जीवन जीना जिन्होंने चुनाव किया, नहीं, प्रभु में आने के बावजूद भी, हाँ मैं ये शब्द बोल रहा हूं, ईश्वर प्रभु में आ गए उसके बावजूद भी उन्होंने यही चुने रखा, जैसे एसाव ने किया। पता है एसाव ने क्या किया था? वो बड़ा पुत्र था, वारिस था, सारे वायदे सारे प्रॉमिसेस उसके पक्ष में थे, नहीं, क्योंकि वो बड़ा था, जेठा था, बड़ा था। बट क्या किया उसने? शारीरिक लालसा की अंदर क्या, क्या हुआ उसको? शारीरिक लालसा बोलिए, उसको उस समय जरूरत थी खाने की, और उस खाने की लालसा की वजह से उसने अपनी सारी विरासत को गवा दिया। और वो विरासत किसके हाथ में आई? याकूब के। जबकि ये भविष्यवाणी बोली जा चुकी थी, बट ये कैसे पूरी होने वाली थी? इसके लिए भी चुनाव, गलत चुनाव किसी ने किया। प्यारो, ये, ये बात है, दो जन नहीं, परमेश्वर में आए हुए लोग भी अपनी विरासत को गवा सकते हैं। सो अपने आप को, जैसे प्रभु के दास ने बोला, प्लीज अवेयर रखिए, अपने कर्तव्य को समझिए। सिर्फ यहाँ बैठकर कर्तव्य ना समझे, घर जाकर भी समझे कि मेरा कर्तव्य क्या है। सिर्फ नौकरी करना, बिजनेस करना और बस इधर उधर आना जाना, मेरा सुबह से शाम टाइम पास करना, ये मेरा कर्तव्य नहीं, ये मेरी जिम्मेदारी में आता है। बट परमेश्वर के प्रति मेरा कर्तव्य कुछ और है जिसके बारे में हम अनजान नहीं रह सकते हैं। रह सकते हैं क्या भाभी? रह सकते हैं? प्रभु के कर्तव्य के प्रति अनजान रहेंगे, क्या होगा? क्या होगा? क्या हो सकता है? बड़ी कीमत और बड़ा लॉस हो सकता है। लिखा है जीवन के पुनरुत्थान के लिए जिन्होंने भलाई की है वे आएँगे, और दंड के पुनरुत्थान के लिए जिन्होंने बुराई की है वे उठेंगे। मतलब दंड का पुनरुत्थान अलग है, दंड का पुनरुत्थान अलग है और जीवन का पुनरुत्थान अलग है, दो अलग अलग है। और इसीलिए लिखा है प्रकाशित वाक्य में, जो प्रथम पुनरुत्थान में भागी है धन्य है वे। हालेलुया। धन्य है वे जो प्रथम पुनरुत्थान में भागी हैं। सो हमारा प्रयास हमारे जीवन में यही रखना जरूरी है प्यारो, कि हम आँखें बंद कर जीवन, मसीही जीवन ना जिए। बोलिए, आँखें बंद करके मसीही जीवन मुझे नहीं जीना है।
यहां पर जो आयत है वो यही बताती है, पहला पतरस चार सत्रह अठारह, क्योंकि वह समय आ पहुंचा है कि पहले, क्या लिखा है? पहले, बोलिए पहले। और अभी यूहन्ना पांच और उनतीस में क्या पढ़ा? उसमें भी पहला भलाई का पुन-, भलाई करने वाले लोगों का पुनरुत्थान, जीवन का पुनरुत्थान। प्रकाशित वाक्य में भी वही बात लिखी है, अगर बीस, बीसवें अध्याय में आप पढ़ो तो वहां पर भी वही बात है कि प्रथम पुनरुत्थान में जो सहभागी है धन्य है वे। अब ये जो पहला जो न्याय होने वाला है वो किन लोगों का होने वाला है? किन का लिखा है यहां? ऑनलाइन अगर कोई, अ, जो देख रहे हैं वो प्लीज आंसर दीजिएगा कि आपको स्लाइड्स में दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है, आप चेक करके बोलिएगा। और मिल रही है तो मुझे जस्ट इशारा करना कि हाँ ऑनलाइन जा रही है स्लाइड्स, क्योंकि कोई भी इग्नोर रहे मैं नहीं चाहता हूं इन बातों के लिए। और इसके बाद हमारे हाथ नहीं आ रहा है, ऑनलाइन स्लाइड्स नहीं जा रही है। लिखा है क्योंकि वह समय आ पहुंचा है कि पहले परमेश्वर के लोगों का न्याय किया जाए, और जबकि न्याय का आरंभ, बोलिए न्याय का आरंभ हम ही से होगा। बाजू वाले को बोलिए अब, न्याय का आरंभ हम ही से होगा, तो उनका क्या अंत होगा जो परमेश्वर के सुसमाचार को नहीं मानते। इसका मतलब सुसमाचार को नहीं मानने वाले लोग भी है, होंगे, है ना। बट सुसमाचार नहीं मानने वाले हैं तो इसका मतलब सुसमाचार कहने वाले भी होंगे। कहेंगे तो माने, नहीं मानेंगे ना? ओके। प्रकाशित वाक्य बाईस और बारह में लिखा है, देख मैं शीघ्र आने वाला हूं, हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास। क्या है? प्रतिफल, बोलिए प्रतिफल, बदला, पुरस्कार। यहां जो प्रतिफल का मतलब है वो है पुरस्कार। हालेलुया। लास्ट टाइम हमने सीखा था कि मान लो कोई डिग्री किसी को दी जाए, अ, जिन जो लोग ग्रेजुएट हुए हैं, जिन्होंने डिग्री पाई है, नहीं कि कोई इंजीनियरिंग या डॉक्टर की या कुछ ना कुछ जो लोग डिग्री हासिल करते हैं, उनका एक दिन तय किया जाता है जिस दिन उनको, उसको बोलते हैं कॉन्वोकेशन, अ, सेरेमनी, नहीं कॉन्वोकेशन, और वहां पर डिग्री उनको दी जाती है कि भाई आपने ये सक्सेसफुली आपने पूरा कर दिया है। कोई BSc, BCom, MSc, MA, BA जो भी करता है वो डिग्री दी जाती है, सबको डिग्री दी मिलती है, है ना, सर्टिफिकेट सबको मिलता है, बट पुरस्कार उनको मिलता है जो लोग हाई रैंक में होते हैं, है ना।
जो लोग हाई रैंक में होते हैं, इसका मतलब क्या पता है? उस न्याय के समय में पुरस्कार दिए जाएँगे, बट बहुत सारे लोगों को लॉस होने वाला है। लोगों को लगेगा कि यार हमने थोड़ी सी और प्रयास की होती तो हमें यह पुरस्कार मिलता। काश मैंने प्रभु की उस अगुवाई को मान लिया होता तो मैं इस पुरस्कार से वंचित ना हो जाता। जो पुरस्कार दाऊद को मिल रहा है वो ही मेरे हाथ मुझे भी मिलता। सो, बहुत सारा लॉस होगा प्यारो। आगे हम देखते हैं रोमियो चौदह दस से बारह, हम सब के सब परमेश्वर के न्याय के सिंहासन के सामने खड़े होंगे। सो हम में से हर एक, बोलिए हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा, अपना हिसाब देगा। आगे लिखा है दूसरा कुरिन्थी पांच दस, अवश्य है कि हम सब का हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाए, कि हर एक व्यक्ति अपने अपने, बोलिए अपने अपने भले भले बुरे बुरे कामों का बदला जो उसने देह के द्वारा किए हो। मतलब इस फिजिकल लाइफ में जो कुछ भी हम प्रभु के पक्ष में आने के बाद जो कुछ भी गुनाह किए है, उसके पहले के तो प्रभु ने मिटा दिए हैं, पर उसके बाद अगर जो, जो भी गलतियाँ की है उनका जजमेंट होगा, उनका न्याय किया जाएगा। समझ में आ रहा है? कुछ लोग बहुत ज्यादा ही हाइपर ग्रेस में चले गए हैं और उस वजह से क्या ऐसी शिक्षा संसार में है कि नहीं हम तो वी आर जस्टिफाइड और हमारा कुछ भी न्याय होने वाला नहीं है। नहीं प्यारो, परमेश्वर के लोगों का न्याय भी होगा सबसे पहले, और उनके भले काम और बुरे काम दोनों का न्याय होने वाला है। रोमियो दूसरा अध्याय छह से ग्यारह, किस आधार पर होगा? तो कामों के आधार पर। बोलिए कामों के आधार पर। छह से आगे पढ़ते, वह हर एक को उसके कामों के अनुसार बदला देगा। हर एक को। कॉर्नर में जिमी बैठा है, उधर ज्योति बैठी है, यहाँ पर प्रिय, प्रियल बैठी है, इधर प्रभु के दास बैठे हैं, यहाँ शैनु बैठा है। पूरा सर्कल अगर हम लगाते हैं एक भी नहीं बचेगा। जो ऑनलाइन बैठे हैं वो सारे घर सुनने वाले, हर एक जो जो मसीही है उनको कामों के अनुसार बदला मिलने वाला है। सातवीं आयत में लिखे, जो सुकर्म में स्थिर रहकर, बोलो सुकर्म में स्थिर रहकर महिमा और आदर और अमरता की खोज में है। कुछ ऐसा है जो हम आज तक ढूंढ नहीं रहे हैं।
जो यहाँ पर बताया है। क्या है? महिमा, आदर और अमरता की खोज में है, उन्हें वह अनंत जीवन देगा। पर जो विवादी है और सत्य को नहीं मानते वरन अधर्म को मानते हैं, उन पर क्रोध और कोप पड़ेगा। क्या पड़ेगा? क्रोध और कोप पड़ेगा। और क्लेश और संकट हर एक मनुष्य के प्राण पर जो बुरा करता है आएगा, पहले यहूदी पर फिर यूनानी पर। लिखा है, पर दसवीं आयत में लिखा है महिमा और आदर और कल्याण। आप प्लीज इन आयतों के साथ रहिए, जो जो बातें आ रही है। मैं सब जगह रुक रुक कर हर एक चीज को छोटी छोटी करके तोड़ तोड़ के आपको समझा नहीं सकता हूं। सो बी विथ अस, नहीं हमारे साथ जुड़े रहिए और इस बात पर न, स्क्रीन पर भी ऑनलाइन जो लोग हैं आप देखते रहिए क्या कहाँ चेंज आ रहा है, नहीं तो आप कुछ कोई भी कड़ी आप मिस कर दोगे, कुछ बातें आगे की आपको समझ में आए ना आए। लिखा है महिमा और आदर और कल्याण हर एक को मिलेगा। उद्धार पाया है स्वर्ग में प्रभु ले तो लेगा नहीं, बट पुरस्कार और रिवॉर्ड जो बात है परमेश्वर देना चाहता है नहीं, उन लोगों को जो लोग परमेश्वर के अधीन चलते हैं। किस आधार पर वो सब बातें हम आगे देखेंगे। हमारे काम के अनुसार यह सब तय किया जाएगा। हमारे काम हमारे साथ आते हैं, हमारे काम हमारे साथ आते हैं और प्रभु ये नोट करता है। आप इफिसियों की पत्री दूसरा, अ, सॉरी प्रकाशित वाक्य उसका दूसरा अध्याय आप निकालें, उसमें इफिसस की जो कलीसिया है उसको परमेश्वर क्या कहते हैं। ये कलीसिया को बोला हुआ संदेश है, है ना? देखिए उस कलीसिया को प्रभु क्या कहते हैं। दूसरा अध्याय प्रकाशित वाक्य दूसरी आयत, यीशु कहते हैं मैं तेरे काम और तेरे परिश्रम और तेरे धीरज को जानता हूँ। क्या जानता है प्रभु? तेरे काम, बोले काम, परिश्रम और धीरज। आप कहें मेरे काम, मेरा परिश्रम और मेरे धीरज को मेरा यीशु जानता है, जानता है, उसको पता है। लिखा है आगे तीसरी आयत में पढ़ता हूं, तू धीरज धरता है और मेरे नाम के लिए दुख उठाते उठाते थका नहीं। नहीं, तू दुख भी उठा रहा है मेरे नाम के लिए, पर मुझे तेरे विरुद्ध, चौथी आयत क्या लिखी है? मुझे तेरे विरुद्ध, बोले तेरे विरुद्ध। इसका मतलब क्या है पता है? प्रभु जहाँ अच्छाई को सराहना है वहाँ सराहेगा, पर जहाँ बुराई है वहाँ लकड़ी लेगा।
वहाँ ताड़ना, अपने आप को कलीसिया में पाकर आप बहुत ही भले और बहुत धार्मिक मत समझ लेना अपने आप को। इवन मैं और मेरा परिवार भी इसमें आ जाते हैं, हम सेवक लोग भी आ जाते हैं। हम ये गर्व कभी नहीं कर सकते हैं कि हम इस सर्कल से बाहर हैं। हम भी इसी सर्कल में, इसी दायरे में आ जाते हैं कि क्या लिखा है, मुझे तेरे विरुद्ध, मुझे तेरे विरुद्ध यह कहना है। जहाँ परमेश्वर को कोई भी कमी खलती है वो चुप नहीं रहेगा, वो बोलेगा। और इसलिए परमेश्वर ने कहा है, आत्मा कलीसियाओं से क्या कहता है सुन ले। ये नए साल में सिर पर हाथ घुमाने वाले वचन शायद आपको मिले ना मिले, बट जो मिले हैं अगर उसमें आप अपने जीवन में करेक्शन लाओगे तो जरूर परमेश्वर की सराहना आप पाओगे। प्यारो, लिखा है तूने अपना पहला सा प्रेम छोड़ दिया। देखिए उसके काम भी है, धीरज भी है, परिश्रम भी है, सब कुछ है इस कलीसिया के, बट इसने पहला प्रेम, मतलब उसके काम बिना प्रेम के हो रहे हैं। Without love this is possible. हम चाहे जितनी भी आत्मिक कलीसिया बन जाए, इतना याद रखना, प्रभु से मुझे प्रेम पूरे बल से, पूरी बुद्धि से, मेरे पूरे प्राण से और शक्ति से करना है, तभी मेरा प्रेम जीवित रहेगा। उसका प्रेम तो है, बट मेरे प्रेम को मुझे जीवित रखना है। अंतिम समय के लिए कलीसिया को यही बोला गया है कि उस परम पवित्र प्रेम में अपने आप को बनाए रखो। प्रभु के प्रेम में अपने आप को बनाए रखना पड़ेगा, कड़े स्टेप लेने पड़ेंगे। आँख ठोकर खिलाएगी निकालनी पड़ेगी, हाथ ठोकर खिलाएगा तो काट कर निकालना पड़ेगा, पाँव ठोकर खिलाएगी तो काटना पड़ेगा। इसका मतलब है ऐसे रिश्ते, ऐसे संबंध, ऐसे शौक, ऐसी हैबिट। आ, सभी लोग जिनको इनवाइट किया था सब आए हैं आज? ओके, प्रभु का आभार। मैं ये कहूंगा प्यारो, उत्तरायण मनाना गलत नहीं है, मैं ऐसा नहीं कहता हूं पतंग नहीं चढ़ाना चाहिए, क्रिकेट नहीं खेलना, मैं इसके खिलाफ बिल्कुल भी नहीं हूं। बट अगर कोई भी पर्व आपको परमेश्वर की महिमा से अलग करता है तो ऐसे पर्व मनाना बंद कर देना है, है ना। कोई भी पर्व आपको प्रभ-, आपका प्रभु के साथ का समय चोरी कर लेता है तो ऐसे पर्व पन-, बनाना बंद कर देना, ऐसे शौक पालना बंद कर देना। उत्तरायण नहीं, कुछ भी हो सकता है उसमें, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, कोई फायदा नहीं होने वाला है, लॉस ही होने वाला है अगर प्रभु को महिमा मैं नहीं दे रहा हूं उस समय में भी, है ना। क्योंकि ऐसा लिखा है जो कुछ भी करे प्रभु की महिमा के लिए करे।
प्रतिफल क्या है? न्याय के समय ये होने वाला है कि प्रतिफल। पर कब? वचन यह कहता है, लूका चौदह तेरह से चौदह, क्या लिखा है यहां पढ़ेंगे। जब तू भोज करे तो कंगालों, टुंडों, लंगड़ों और अंधों को बुला। जब तू बड़ी पार्टी करे, बड़ी मेजबानी करे तो क्या कर? कंगालों को, टुंडों को, लंगड़ों को और अंधों को बुला, तब तू धन्य होगा, क्योंकि उनके पास तुझे बदला देने के लिए कुछ नहीं है, क्योंकि वे खुद निर्धन है, उनके पास कुछ नहीं है। परंतु तुझे क्या मिलेगा? धर्मियों के जी उठने पर, पहले पुनरुत्थान पर। न्याय कब होगा? पहले पुनरुत्थान पर। धर्मियों के जी उठने पर इसका प्रतिफल मिलेगा। कब मिलेगा? इसका मतलब जो न्याय होने वाला है, जो रिवॉर्ड, पुरस्कार प्रभु देने वाले कलीसिया को, वो, वो समय है धर्मियों के जी उठने की बात पर। अभी हमने पढ़ा यूहन्ना पांचवें अध्याय में कि मृतक उसका शब्द सुनकर जी उठेंगे, जिन्होंने भलाई की है वो जीवन का पुनरुत्थान के लिए जी उठेंगे। दूसरी आयत बाईस और बारह में यीशु कहते हैं, देख मैं शीघ्र आने वाला हूं और हर एक के काम के अनुसार बदला देने के लिए प्रतिफल मेरे पास है। कब? जब वो आएंगे। इसका मतलब पता है घटना कौन सी कौन सी जुड़ रही है, कनेक्ट कहां हो रहा है पता चल रहा है? अरे प्यारो, अनजान ना रहे, अपने आप को जगाए, फ्लो में बने रहिए। कब ये कौन सी दो घटना जुड़ रही है अब यहां पर? धर्मियों का जी उठना और दूसरा यीशु मसीह का आना। ये दो घटनाएं जुड़ रही है, कनेक्ट हो रही है। और उसमें तीसरी घटना उसके बाद ऐड होगी, लोगों का न्याय। लोगों का नहीं, मत मसीह के लोगों का न्याय। दूसरा तीमोथी चार और आठ में लिखा है, भविष्य में मेरे लिए धर्म या तो धार्मिकता का वह मुकुट रखा हुआ है जिसे प्रभु जो धर्मी और न्यायी है मुझे उस दिन देगा। उस दिन, बोलिए उस दिन, ऑन that day. और मुझे ही नहीं, पौलुस कहता है सिर्फ मुझे ही नहीं वरन उन सबको भी, बोलिए उन सबको भी जो उसके प्रकट होने को प्रिय जानते हैं, जो उसकी बाट देखना, देख रहे हैं कि हाँ मेरा प्रभु आ रहा है, मुझे दुल्हन के रूप में अपने आप को तैयार करना है, मुझे कन्या के रूप में अपने आप को संवारना है, है ना। इसका मतलब क्या?
परमेश्वर के ठहराई हुई योजना में चलना, उसके कार्यों को करना, उसका बदला जैसे पौलुस चला उस योजना में। जब उसको पता चला कि वो कुछ गलत राह पकड़ लिया है, जब उसको पता चला सच्चाई क्या है, वो वहीं उसने अपने आप को रोका और वहाँ से यू टर्न लिया और क्या किया, उसको बोलते हैं सही पश्चाताप। उसने अपनी आ-, अपनी, अपने आचरण को, अपनी आदतों को, अपने टारगेट को, अपने खुद की ठहराई हुई मन घड़त या तो मन की योजनाओं को छोड़ा वहाँ पर और प्रभु की योजना को अपना लिया। और उसने उस दिन से अद्भुत तरीके से प्रभु की सेवा की। और इसलिए वो कहता है कि मुझे इन सारी बातों का बदला उस दिन मिलेगा। कुछ, किस दिन? धर्मियों के जी उठने पर, नंबर वन। नंबर दो, जब यीशु आएगा तब, है ना। तो ये सब घटनाएँ एक दूसरे के साथ कनेक्ट है, आप समझ रहे हो। Hallelujah. Judgement seat of Christ, दूसरा कुरिन्थी पाँच और दस में लिखा है, हम सब का हाल मसीह के न्याय आसन के सामने खुल जाएगा। अब जो मसीह का न्याय आसन जो शब्द है वो लिखा है बीम सीट, बीम सीट। अब बीम सीट ऐसी अगर आपको पता हो तो दो एग्जाम्पल मैं देता हूँ। ओलंपिक गेम्स जब होते हैं तो पहला नंबर वन, दूसरा और तीसरा, तीन अलग-अलग रैंक होते हैं, बराबर। बाकी भले चौथा आया बट उसमें उसको स्थान नहीं मिलेगा, मेडल उन तीन को ही मिलेगा, एक तो गोल्ड मेडल, सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल, है ना। सो उन तीनों को खड़ा एक लेवल में किया जाता है, उन तीनों को उनके लेवल अलग होते हैं ना, एक छोटा होता है, एक उससे थोड़ा बड़ा होता है और एक उससे बड़ा होता है। क्यों? अगर दुनिया इस प्रकार तोलती है पहले दूसरे तीसरे को, सो हमारा परमेश्वर क्या नहीं देखता है सब कुछ? वो हमारे परिश्रम और सब कुछ जानता है, समझता है प्यारों। और वो बीम सीट जो वो एग्जाम्पल है, बीम सीट का मतलब ये नहीं है कि प्रभु अब तय करेगा कि इतने नर्क में जाएँगे और इतने स्वर्ग में जाएँगे। ये मसीह लोगों का न्याय की बात है, जो लोग उठेंगे उनका न्याय की बात है। जो पहले पुनरुत्थान में उठेंगे वो पुरस्कार पाने के लिए उठने वाले हैं। Hallelujah, hallelujah. बट उसके लिए हमें समझ लेनी पड़ेगी, इग्नोर, अज्ञान नहीं रहना है। Bema seat judgement, bema seat judgement कहते हैं। ये एक ऐसी जगह है, अ, हेरोद राजा जब था उसने स्टेडियम में एक ऐसा माउंटिंग प्लेस बनाया था जहाँ पर वो खड़ा रहकर सबको दिखाई देता था, पूरे सर्कल, सर्कुलर पूरा स्टेडियम होता था, सबको दिखाई देता था और सबको उसकी आवाज सुनाई देती थी। ऐसा एक प्लेस है, मतलब बीम सीट प्रभु यीशु मसीह का न्यायासन ये है कि वो ऐसा न्यायासन है जहाँ से परमेश्वर अपने चुकादों को जाहिर करेगा।
वहाँ पहले पुनरुत्थान में कोई अविश्वासी नहीं होगा, क्योंकि उनका अलग न्याय होगा। व्हाइट थ्रोन जजमेंट, श्वेत सिंहासन का न्याय आपको प्रकाशित वाक्य में, अ, अंतिम दो अध्याय में आपको पता चले। मैं अगर कहूँ तो बाईसवें अध्याय में उसके बारे में वर्णन किया गया है। बाईसवें अध्याय में श्वेत सिंहासन, सॉरी बीसवें अध्याय में है और उसके बारे में वो वर्णन किया गया है। उनका अलग न्याय होगा, ये श्वेत सिंहासन है और इस प्रकार वो लोग खड़े होंगे। और ये होगा प्रभु यीशु का आगमन के एक हजार साल बीतने बाद, यह अन्य विश्वासियों का होगा। इसमें हम नहीं देख सकते आगे। हम्म। उद्देश्य क्या है, क्यों? अब यह ध्यान से समझना, क्यों ऐसा करना जरूरी है। पहला उद्देश्य, प्रत्येक विश्वासी के कर्मों को खुले तौर पर प्रकट करना, चाहे वो अच्छे हो या बुरे हो। सो इसीलिए हम बार-बार कहते हैं अपनी आदतों को सुधारो। स्पेंड योर टाइम बहुत ही डिलीजेंटली, बहुत ही सचेत रहकर अपने समय को गुजारो प्यारो। ऐसा ना हो कि आपकी खुशियों का भी न्याय किया जाए। पर्व देने वाला खुदा है, बट उन पर्वों में परमेश्वर को बेइज्जत करने वाले अगर हम बनते तो उसका न्याय हो जाएगा। प्रभु को हम बेइज्जत नहीं कर सकते हमारे पर्वों में। पर्व है इसका मतलब ये नहीं कि दारू गुटखा बीड़ी जो भी आया पी लिया, खा लिया और मजे मार लिए, जो भी करना है कर लिया। उनको पहले पुनरुत्थान में कोई स्थान नहीं मिलने वाला है। खुले तौर पर प्रकट करना पहला उद्देश्य। दूसरा है आपके अच्छे कामों के पीछे के मकसद का भी मूल्यांकन किया जाएगा। उद्देश्य नंबर दो, अच्छे काम हमारे जो होंगे उसका मूल्यांकन किया, बोलो मूल्यांकन, इवैल्यूएशन किया जाएगा। कैसे? कि हमने किस मकसद से वो काम किए हैं। हमने सेवा की तो अपनी बड़ाई के लिए की, अपनी खुद की प्रशंसा के लिए की, जैसे यीशु मसीह ने फरीसियों को साफ बोल दिया, तुम मनुष्यों से प्रशंसा पाने के लिए यह सब काम करते हो, जल जाएगा प्रभु की आग में ऐसे काम, आगे आएगा वो सब। सो ये नंबर दो है। पहला है खुले तौर पर विश्वासियों के कामों को प्रकट करना, और नंबर दो उनके कामों के मकसद को जाहिर करना, इंटेंशंस, इरादे। अच्छे काम अच्छी सेवा के पीछे किसी की हम मदद करते तो उसमें मेरा मकसद क्या, छुपा हुआ इरादा, हिडन। अगर वो सही है, अगर वो छिपे इरादे में प्रभु की महिमा है, तो उसका पुरस्कार आपको मिलकर ही रहेगा। आमीन, हालेलुया।
दूसरा कुरिन्थी 5:10 में यही बात हम पढ़ चुके हैं कि अपने अपने भले बुरे कामों का बदला जो देह के द्वारा किए हो पाए। 4 और 5 पहला कुरिन्थी लिखा है, वही तो अंधकार की छिपी बातें ज्योति में दिखाएगा और मनों के अभिप्रायों यानी कि मोटिव्स, इंटेंशंस को प्रकट करेगा। अब आप बताओ, आपके बाजू वाले बैठे व्यक्ति में कौन से इरादे से वो बैठा है, क्या आप पता लगा सकते हो? उनके चेहरे पर लिखा हुआ है, देखिए, देखो तो सही, बाजू वाले व्यक्ति के चेहरे पर लिखा हुआ है? नहीं लिखा हुआ है। वो इंटेंशंस यहां अंदर होते हैं, वो इरादे यहां अंदर होते हैं। अगर इरादे प्योर रखना सीख जाओगे प्यारो, आप अपना पुरस्कार कभी नहीं खोओगे। आपकी सेवा पर ऐसा नहीं है कि यही पुलपिट पर ही सेवा होती है, आपकी सेवा पर प्रभु अभिषेक बरसाएगा अद्भुत तरीके से। बट इसके लिए आवश्यक है कि इंटेंशन सही हो। सबसे महत्वपूर्ण अगर लायकात परमेश्वर के सामर्थ और अभिषेक के लिए प्रभु देखता है तो वो है इंटेंशंस, इरादे। बोलिए इरादे, मोटिव्स। अगर मोटिव्स गलत हैं आप खो दोगे। You will suffer a great loss on that day. सारी मेहनत, सारा टाइम गया। अगर आप कोई भी काम, कोई भी सेवा का कोई भी काम किसी की प्रशंसा पाने के लिए करोगे, आप उसी समय संसार में ही पालोगे, बस ऊपर नहीं मिलेगा। सुन रहे हैं? ऊपर नहीं मिलेगा, क्योंकि लिख, लिख चुका है परमेश्वर, ऊपर पक्का नहीं मिलेगा। आपकी, आपकी वाहवाही शायद पास्टर लोग भी कर लेंगे, बट वो वाहवाही सच्ची है, उसका नाप तोल तो परमेश्वर करता है। सो आपकी पास्टर कितनी वाहवाही करता है उसके ऊपर मत कूदना। हाँ, अमित भाई आपकी कितनी तारीफ करते हैं उस पर कभी मत कूदना, आप फूल जाओगे। सच में प्यारो, आप बहुत बड़े धोखे में रह जाओगे उस दिन। आपका इंटेंशन चेक करिए हमेशा। कोई भी सेवा करते हो इंटेंशन चेक करिए। अगर इंटेंशन गलत है, माफी मांग कर प्रभु के आगे समर्पित करो उस काम को। प्रभु मुझे माफ कर, ये मैंने मेरी तारीफ के लिए किया। बहुत सारे लोगों को ये आदत होती है, अरे आ तो मैं प्रार्थना करी थी ना, एनो, एनो रिजल्ट है, मैं पता लग गया, मिल गया बदला। लोगों ने तारीफ कर ली, अरे यार ग-, कितना गजब है यार, इनकी प्रार्थना सीधी ऊपर जाती है।
वहीं मिल गया, उन्होंने बदला वहीं मिल पा लिया, बट वहाँ पर खो दिया। रोएँगे ऐसे लोग वहाँ पर, विश्वासी होंगे, उद्धार पाएँगे, फिर भी वहाँ आँसू होंगे। इसलिए लिखा है कि वो उनके आँखों के आँसू को पोछेगा। प्रभु उनको छोड़ेगा नहीं वहाँ पर। बेटा कोई बात नहीं, तू बच तो गया है ना। इसीलिए बहुत जरूरी है कि मोटिव्स, इरादे प्योर रखे जाए। आप किसी की मदद करने जाते हो, आप सौ बार सोच लेना कि किस इरादे से जा रहे हो। अगर आपके अंदर प्रभु की महिमा हो, ये इरादा है, या तो सामने वाले का सच में भला हो, आपके अंदर कोई स्वार्थ नहीं है, तो वो प्योर है और वो जरूर प्रभु की ओर से प्रतिफल पाता है। बाइबल में साफ लिखा है। पहला कोरिन्थियों पंद्रह चालीस और ग्यारह इकतालीस में लिखा है, वो पढ़ेंगे। मसीह के न्यायासन का, ये न्याय का उद्देश्य क्यों है? हम शांति से ही जाएँगे और इसका मतलब ये नहीं चार बजे जाएँगे, बट मैं कोई जल्दबाजी नहीं करूंगा, सबको अच्छे से समझ में आए इसीलिए इसी तरीके से हम जाएँगे, जल्दबाजी नहीं करेंगे। ये उद्देश्य क्यों है? क्योंकि सेवा यहाँ पूरी नहीं हो जाने वाली है, चैप्टर पूरा नहीं हो जाएगा यहाँ पृथ्वी पर, नया चैप्टर वहाँ खोलने वाला है। हालेलुया। और उस लेवल पर वहाँ सेवा मिलने वाली है। अब हम तो ये सोचते हैं स्वर्ग में शांति और विश्राम और आराम है, हाँ, बट वहाँ पर परमेश्वर की महिमा करने वाले लोग ही होंगे, प्योरली, एकदम प्योर प्रभु की महिमा करने वाले लोग होंगे। वहाँ आप पढ़ोगे तब पता चलेगा कि वहाँ बहुत कुछ काम सौंपेंगे परमेश्वर। हालेलुया। बहुत कुछ है, ये अलग विषय है, इसमें बाद में जाएँगे, बट इसको इस वचन के आधार पर आप समझ सकते हो। देखिए क्या लिखा है, स्वर्गीय देह है और पार्थिव देह भी है। मतलब इस संसार का शरीर, ये बॉडी पार्थिव देह है ना, और स्वर्गीय देह मतलब एक दूसरी बॉडी मिलने वाली है जो अभी नहीं मिली, नहीं मिली है, बट पहले पुनरुत्थान में यह सब कुछ ट्रांसफॉर्मेशन होगा। लिखा है परंतु स्वर्गीय देहों का तेज, उसकी महिमा, तेज, ग्लोरी अलग है, बाइबल कहता है, और पार्थिव का अलग है। इस संसार में बहुत सुंदर और ब्यूटीफुल, बहुत गजब के मिस वर्ल्ड दिखने वाले लोग या तो मिस हैंडसम दिखने वाले लोग वहाँ पर कद्रूपे भी हो सकते हैं। इसलिए सिर्फ यहाँ का श्रृंगार महत्व नहीं रखता है, नहीं। बाइबल में ऐसा लिखा है कि श्रृंगार कैसा हो, अंदरूनी। बोलिए अंदरूनी श्रृंगार। और अंदरूनी श्रृंगार में जरूर वचन खोलकर पढ़ेंगे। पहला पतरस निकाले आप, तीसरा अध्याय तीसरी आयत, तुम्हारा श्रृंगार दिखावटी न हो। बोलिए दिखावटी न हो। से मेरा कपड़े देखो, मेरी घड़ी देखो, मेरी चेन देखो, कितना गजब, देखो देखो कितना अद्भुत है। मेरा बंगला देखो देखो देखो, ये मेरा बंगला है, उधर दूसरा है और मुंबई में तीसरा है। लिखा है तुम्हारा श्रृंगार दिखावटी न हो, अर्थात बाल गूंथना और सोने के गहने। अभी हमने गाना गाया, यीशु तू है किससे कीमती? सोने चांदी और हीरे जवाहरात से भी कीमती है, और उससे भी बढ़कर हमारा जीवन। हम अगर यहाँ आतंकवादी गोली मारने के लिए बंदूक रख देंगे ना, तो हमारा सोना जवाहरात हीरा मोती सब दे देंगे, लो लो ये ले लो। इसका मतलब जी-, कीमती क्या दे करते हैं हम? जीवन। और हम गाना क्या गाए? जीवन से भी कीमती है। बोले जीवन से भी कीमती। परमेश्वर के लोग वो होते जो अपने प्राण को भी प्रिय नहीं जानते हैं। सताव के लेकर पिछले समय में जो कुछ भी लास्ट ईयर हमने सीखा था, आप, आपको पता है ना कैसे लोगों ने अपनी गर्दनें रख दी परमेश्वर के आगे। भीड़ जाने के लिए तैयार हो, आत्मिक नुकसान, आ, आ, इस संसार का नुकसान उठाने के लिए क्या तैयार हो आप? कितना नुकसान झेलने के लिए तैयार हो प्रभु के लिए? आप अपना रिवॉर्ड पक्का पाओगे। जिन्होंने नुकसान झेला है रिश्तों का, घरों का, खेतों का, मिलकतों का, रिश्तों का, वो, वो सब क्या पाएँगे पता है? बाइबल में प्रॉमिस लिखिए, वो इस काल में और आने वाले काल में सौ गुना प्रतिफल पाएँगे, बट परसिक्यूशन के साथ, सताव के साथ। सताव आएगा साथ में, सताव को भी लेना पड़ेगा। उसको नहीं भाई ये, ये बाइट बाजू में रखो, ये आइटम नहीं पसंद है, सब कुछ पैकेज में है। मतलब यहाँ जो है न्याय होने के बाद क्या होगा? लिखा है कि स्वर्गीय देह अलग, पार्थिव देह अलग, स्वर्गीय देह का तेज अलग, पार्थिव का और, सूर्य का तेज और है, चाँद का तेज और है, और तारागणों का तेज और है। क्योंकि एक तारे से दूसरे तारे के तेज में है ना अंतर है कि नहीं? है कि नहीं शनु अंतर? हर एक स्टार डिफरेंट है ना। कैसे कह सकते हो? आसमान में देखते हो कि नहीं कभी? अब तो वो आदत चली गई नहीं, मोबाइल आ गया है तो सब तारे वहीं दिखते हैं हमें, तो सारे सितारों की खोजबीन हम वहीं कर देते हैं। और पता है मोबाइल में लोग क्या देखते हैं? मैं कैसा स्टार हूं। हाँ, मैं, मेरी कितनी लाइक्स मिली है देखो। ये, ये, ये बहुत बड़ा झांसा है, हाँ, बहुत फंसना नहीं इसमें। आप सच में परेशान हो जाओगे, आत्मिक बड़ा नुकसान हो जाएगा। मेरी पोस्ट को कितने लाइक करते हैं, नहीं ऐसी ख्वाहिश कितनों के अंदर होती है।
मेरे पोस्ट को तो आना ही चाहिए थंबनेल, नहीं ये होना ही चाहिए, थम्स अप मिलना ही चाहिए मुझे। प्रतिफल यहां से पाने की इच्छा, मनुष्यों से प्रशंसा पाने की इच्छा। मैं ऐसा नहीं कहता हूं एक्सपेक्ट मत करें, अगर मिलते वाह वाही तो उसको तुरंत दे दो प्रभु को। प्रभु ये तेरा, मेरा नहीं है, मैं तो था ही नहीं, मेरी माँ के कोख से निकला, मुझे क्या आता था, मैं हीरो बन के निकला था, मैं मास्टर बन के निकला था, मैं ट्रेनर बन के निकला था, मैं नहीं, सब कुछ काबिल बनाने वाला वो है। सो सब कुछ उसको देना सीखिए प्यारो जवान भाई बहनों, सीखिए, अपने आप को तैयार कीजिए, आपकी सफलताओं को देना सीखे ताकि प्रभु आपको उठाए। हम कुछ नहीं है, वी आर नथिंग, हमें डस्ट में से बनाया गया और डस्ट में वापस मिल जाएँगे हम। हमारी उपलब्धियाँ कुछ नहीं है, हमारा त्याग बलिदान कुछ नहीं है यीशु के आगे। कोई बोलेगा उसने 33 साल ही तो जिंदगी जी है, प्राण ही तो दिए उसने। अरे वो जिंदगी पवित्र जीकर दिखाइए आप, निष्पाप जिंदगी जीकर दिखाइए। अपना क्रूस उठाते उठाते हम थक जाते ना। और इसलिए लिखा है हर एक के अलग अलग ग्लोरी मिलने वाली है। सूर्य का तेज अलग है, कितना जबरदस्त है नहीं सूर्य का तेज, वो सबको चमका देता है, है ना। सूर्य सबको, सारे सितारों की चमक किस पर डिपेंड है पता है ना? सूर्य पर। उस, उसकी रोशनी से वो चमकते हैं। सितारों की रोशनी चमक उनकी खुद की नहीं होती, किसी और की होती है। हमारी चमक हमारी नहीं है प्यारो। हमें कुछ थोड़ा भी अच्छा आता है ना, मैं सारी क्रेडिट प्रभु को दूँगा। मेरे लिए कुछ भी अच्छा करने की ताकत ही नहीं थी मुझमें तो, बट उस परमेश्वर ने, मेरे माँ बाप अच्छे संस्कार दे दे करे, बट मैं ग्रहण करूँगा तो बाहर आएँगे ना, है ना। इसलिए मैं किसी को क्रेडिट भी नहीं दे सकता हूँ। मेरा परमेश्वर है सारी क्रेडिट के लिए। हालेलुया। मेरी सेवा के लिए मैं सारी क्रेडिट उस महान खुदा को देता हूँ। चाँद, चाँद की रोशनी, उसका रोशनी भी अलग है, वो रात को रोशनी देता है, सूरज दिन को देता है। सितारों की रोशनी अलग। वैसे ही हर एक विश्वासी का तेज अलग-अलग होगा वहाँ पर। हालेलुया। यहाँ पर वो तेज नहीं दिखाई देता है, बट प्रभु के दासों को कई बार प्रभु दिखाते हैं कि ये तेज है, इसमें तेज है, इसमें तेज है, ये अंधेरा है यहाँ पर। मैं साफ बोलता हूँ, प्रभु हमें दिखाता है कई बार। हम आपको शर्मिंदा नहीं करना चाहते, बट कई बार इंटेंशंस भी प्रभु प्रकट करता है हमारे आगे।
अपने आप को पवित्र कीजिए प्यारो उन सारी बुराइयों से। लिखा है उसी अध्याय में आगे, जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने पांच तोड़े और लाकर कहा, हे सॉरी यह रेफरेंस गलत है, मत्ती पच्चीसवां अध्याय है। जिसको पांच तोड़े मिले थे उसने पांच तोड़े और लाकर कहा, हे स्वामी तूने मुझे पांच तोड़े सौंपे थे, देख मैंने पांच तोड़े और कमाए हैं। उसके स्वामी ने कहा, क्या कहा? जिसको पांच सौंपे थे उसने क्या किया? पांच और कमाए। परमेश्वर से क्या मिला उसको? क्या मिला? शाबाशी मिली। धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास। हालेलुया। लिखा है तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, तू थोड़े में रहा, तू थोड़े में रहा। इसका मतलब क्या है? थोड़े में रहे वो पहले सीखे, है ना। हमारे, हमारे पास जो भी है उसमें नम्र बने रहे प्यारो, तो हम आगे बढ़ेंगे। मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। ये उसके बाद में है, मतलब समझ में आ रहा है, अधिकारी बनाऊंगा मतलब बाद में भी सेवकाई है। हालेलुया। देखो वहां आपकी मम्मी पापा, आपका बॉस, अधिकारी आपको नहीं बोलने वाला है कि चलो नौकरी करो इतना ही टाइम मिलेगा। वहां फुल टाइम है, आपको फुल टाइम सेवा करनी है, वहां मिलेगा फुल टाइम। वहां कोई बर्डन नहीं होगा, सारा बोझ प्रभु उठाएगा। वो जीवन के वृक्ष से हर एक फल जो हर महीने नए नए होते हैं वो आपको खिलाएगा। वो स्वर्गीय मन्ना जो खिला खिलाकर चालीस साल परमेश्वर ने उनको संभाला इजरायली लोगों को, वो मन्ना प्रभु आपको खिलाएगा। आपको क्या लगता है प्यारो, वहां पर भूखे रहना है? फास्टिंग प्रेयर है वहां? देखो ऐसी ही देह होगी जो यहां फील कर सकते हो वो फील कर पाओगे आप, ऐसा शरीर मिलने वाला है। बट ये विश्वासी लोगों की मैं बात कर रहा हूं जो प्रभु के पीछे चल रहे, कीमत चुका रहे, उनकी बात है ये। जो पांच मिले तो पांच कमा कर लाए। जैसे प्रभु के दास को कड़क होकर आज बोलना पड़ा कि आपने कितनों को गवाही दी है, कितनों को आपके जीवन में अच्छा काम हुआ, कितनों को बताया आपने, कितनों को विटनेस दिया। संसार की बातें करने के लिए हज पुरुष बहुत सारा समय है हमारे पास। मेरा ड्रेस कैसा है, मेरी पेन कैसी है, मेरा मोबाइल कैसा है, मेरे बाल, मेरे चश्मे, सब कैसा है, ये दिखाने के लिए बहुत टाइम है। बट प्रभु की बात, प्रभु की वचन की चर्चा करने के लिए हमारे पास टाइम नहीं है। छोड़ो ना साहब, वहां पर बड़ा लॉस होगा, मैं कहता हूं पहुंच जाओगे बट लॉस होगा वहां। अगर अच्छी बात समझना पाना चाहते हो आप, अच्छी विरासत को जो प्रभु ने बड़ी विरासत रखी है उसको यहां पर भी पाना चाहते हो और वहां भी पाना चाहते हो, तो अपने आप को सीरियसली जो कुछ भी सौंपा है अपने आप को फेथफुल बनाए प्यारो।
मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। पांच से उसने दूसरे पांच कमाए। मतलब परमेश्वर की दी हुई हर एक आशीषों को उसने इन्वेस्ट किया परमेश्वर के राज्य में। लिखा है उसमें से ज्यादा पाया उसने। हालेलुया। और जिसको दो तोड़े मिले थे उसने भी आकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझको दो तोड़े सौंपे थे, देख मैंने दो तोड़े और कमाए हैं। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बना, अधिकारी बनाऊंगा। इसका मतलब एक और लाइफ, एक नया चैप्टर राह देख रहा है आप लोगों के लिए। हालेलुया। खुश है? तैयारी करें प्यारा, उस लाइफ को पाने के लिए, उस रिवॉर्ड को पाने के लिए तैयारी करे, दौड़े, मेहनत करे, ये साल परमेश्वर के लिए काम करे, प्रभु की महिमा करे प्यारो। अपने शौक, अपनी हैबिट नहीं बदले, चेंज करे, अपनी हॉबीज को चेंज करे। मैंने बहुत सारा चेंज परमेश्वर के अनुग्रह से मैं कर पाया हूं। पहले कुछ बातें ऐसी थी जो मेरे मन में ऐसी, मैं कहता हूं कि एक प्रीचिंग ऐसा हुआ था जिसको लेकर मेरे मन में कुछ चीजें ऐसी घुस गई थी जिसको मैं समझता था ये पाप नहीं है। सच बोलता हूं, जिसको मैं समझता था ये पाप नहीं है, ये प्रभु को इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता है। बट परमेश्वर ने मेरी आंखें खोली, ये, ये तू मेरे खिलाफ, तू मुझे दुखी कर रहा है। कई बार लोग बोलते हैं प्राणों को भी ताजगी की जरूरत होती है, पर बाइबल क्या कहता है? प्राणों की ताजगी वो देता है, आत्मा की ताजगी तो उद्धार के द्वारा वो दे चुका है। प्राणों की ताजगी के लिए लोग बोला जाता है कि तुम ये करो, जो पसंद आता है तुम्हें वो करो। एक प्रीचर ने सब आपको whatever you like you do, आपको जो अच्छा लगता है वो करे आप। बट मैं आज वो कहना चाहता हूं वो गलत था। भटक जाते लोग, गलत शौक, गलत हॉबीज पाल लेते हैं। परमेश्वर की उपस्थिति, परमेश्वर के वचन के सिवा आपके और मेरे प्राणों की ताजगी कहीं नहीं है। हालेलुया। जिसको दो तोड़े मिले थे उसको भी प्रभु ने जो दो कमाया उसने क्या किया? प्रभु ने कहा मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा। मतलब दूसरा चैप्टर है, प्रतिफल ये है कि हमें दूसरी पोस्ट मिलेगी और अनंत जीवन के लिए और भी दूसरी बातें हमें मिलने वाली है। हालेलुया। वहां सभी सच्चे विश्वासी यीशु के सामने खड़े होंगे और इस बात का लेखा जोखा देंगे कि उन्होंने कितनी ईमानदारी और वफादारी परमेश्वर के लिए दिखाई है, उन्होंने कितना परमेश्वर के लिए जिए हैं। आपकी ईमानदारी को, आपकी वफादारी को कोई नोट नहीं कर रहा है।
You are on the best place, you are on the best place. जी ना जलाए कि लोग आगे खड़े हैं, हमारे तो कोई देखता नहीं है। आपके बंद द्वारों में आप प्रभु के लिए क्या करते हैं वो प्रभु देख रहा है, क्योंकि उसका प्रतिफल दिया जाने वाला है। हालेलुया। सो आप प्रभु के लिए जो जी रहे हो कोई नोटिस नहीं कर रहा है, बहुत अच्छे प्लेस पर हो आप, क्योंकि प्राउड वहाँ स्थान नहीं ले पाएगा, गर्व स्थान नहीं ले पाएगा वहाँ पर। वहाँ पर प्रभु की महिमा स्थान ले रही है। हालेलुया। प्रभु को पसंद है ऐसे लोग जो अपने आप को हिडन, छुपाए रखना पसंद करते हैं। मैं सच बोलूं, ये सेवा के लायक मैं नहीं नहीं हूं। प्रभु ने मुझे यहां पर रख, खड़ा रखा है कुछ समय के लिए, मुझे पता नहीं कब, बट मैं, मेरी शुरुआत सिर्फ ताली बजाने से हुई। मैं आपको कहूं, झाड़ू और ताली मेरे हथियार थे, आत्मिक हथियार। मैंने कभी उस स्थान पर नहीं चाहा कि मैं ऐसा करूँ, मैं ऐसा गाऊं, मैं ऐसा बजाऊं, मैं ऐसा प्रीचिंग करूँ। मैंने कभी नहीं, मैं, मैं साफ बोलता हूं, मैं सच बोलता हूं, यहां पर मैंने कभी नहीं अपेक्षा की थी। बट ये परमेश्वर का अनुग्रह है प्यारो, ये परमेश्वर का, क्योंकि आत्मा कभी बुद्धि से नहीं होती, सेवा कभी भी बुद्धि से नहीं होती है, इंसानी बुद्धि से, नेचुरल प्राकृतिक ज्ञान से नहीं होती है, सेवा आत्मा से ही होती है। आपका इतने सालों का तजुर्बा भी वेस्ट चला जाएगा, प्रभु उस पर आमीन की मोहर ही नहीं मारेगा। तू तो तेरे बल से चल रहा है, जा कितना चलेगा देखता हूँ मैं। बट जो लोग आत्मा के चलाए चलते हैं, परमेश्वर वहाँ गिदोन ने जैसी फतेह पाई ना, ऐसी फतेह उनको हासिल होती है। हालेलुया। इसलिए वो गाना है ना, न तो ब-, वचन है, न तो बल से न पराक्रम से, बट मेरी आत्मा के द्वारा। सेवकाई होगी तो पवित्र आत्मा के द्वारा ही होने वाली है, उसके बगैर हो ही नहीं सकती है। अपने बल से तो हो ही नहीं सकती है, अपने बल से परफॉर्मेंस होता है, प्रभु की वाहवाही नहीं होती। अगर यहाँ यीशु को खड़ा रखना पसंद करोगे तो यीशु रहेगा, नहीं खड़ा रखना पसंद करोगे तो यीशु कोने में बैठेगा। मैं साफ बोलता हूँ, मुझे यीशु यहाँ चाहिए, यीशु बाहर नहीं। एफेसस की कलीसिया को यीशु ने क्या बोला पता है? मैं द्वार पर खड़ा खटखटा रहा हूँ। मैं कहाँ अंदर हूँ? मैं तो बाहर हूँ। तुम लोगों ने तो अपनी लाइफस्टाइल ऐसी बना दी है कि मैं कलीसिया में हूँ ही नहीं, मैं तो बाहर बैठा हूँ और मुझे आना इसलिए मैं नॉक कर रहा हूँ। प्यारो प्रभु आ रहा है, अपने आप को तैयार करें जल्द ही। दूसरा पतरस एक और दस लिखा है, इस कारण हे भाइयों क्या करना है? बोलिए, अपने बुलाए जाने इसका मतलब है कॉलिंग, और हर एक का कॉलिंग अलग-अलग है। एक को पाँच तोड़े मिले, एक को दो मिले, एक को एक मिला था। हर एक का कॉलिंग, हर एक की बुलाहट अलग है। लिखा है, और चुन लिए जाने को सिद्ध करने का भली भांति यत्न करते जाओ। उद्धार पा लिया है, बट सिर्फ बैठे रहने के लिए नहीं पाया। आपको परमेश्वर के राज्य में बेरोजगार और बेकार प्रभु देखना कभी पसंद नहीं करता है। प्रभु ने आपके लिए काम रखा है। यहां बैठा हुआ हर एक व्यक्ति के लिए और ऑनलाइन जो सुन रहे हैं उन हर एक के लिए परमेश्वर के राज्य में काम है। उस काम को पकड़ लेना आपको आना चाहिए, और वो उपवास, प्रार्थना और घुटने पर मिलेगा आपको। आप लाख सलाह मशवरे कर लोगे, पवित्र आत्मा जब तक आपको इस्तेमाल नहीं करेगा आप इस्तेमाल नहीं हो पाओगे। आप परफॉर्म करते रह जाओगे प्यारो, सच में आप सलाह मशवरे करते रह जाओगे। मैं साफ साफ बोलता हूं, इसको पूछोगे, उसको पूछोगे, इसको पूछोगे, प्रार्थना में बैठिए, पवित्र आत्मा आपको रिवील करेगा प्यारो। लिखा है वरन इसी रीति से, लिखा है भली भांति यत्न करते जाओ, क्योंकि यदि ऐसा करोगे, बोलो यदि ऐसा करोगे तो, तो कभी भी ठोकर ना खाओगे। इसका मतलब बाकी लोग ठोकर खा रहे हैं। जो लोग अपने कॉलिंग से साइड में जा रहे हैं वो लोग ठोकर खा रहे हैं। एफेसस की कलीसिया वहां पर ठोकर खा रही थी, भले उसका परिश्रम था, भले उसकी धीरज थी, भले वो यीशु के नाम में दुख उठा रहा था, बट पहले क्या प्रेम उसने विदाउट लव वो सारे काम हो रहे थे। इसी रीति से तुम, वरन इसी रीति से लिखा, इस, इसी प्रकार से तुम हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु मसीह के अनंत राज्य में, बोलिए अनंत राज्य में, वो राज्य कैसा है? अनंत राज्य है। हालेलुया। बड़े आदर के साथ प्रवेश करने पाओगे। प्रभु यीशु, यहां तो कल्पना में दिखाया गया कि यीशु वहां है और प्रभु का कोई विश्वासी बेटा वहां पर है, उसको ताज पहनाया जा रहा है, आदर के साथ उसको welcome किया जा रहा है। हालेलुया। क्या ये बड़ा ऑनर नहीं कि यीशु द्वार पर खड़े रहकर आपको और मुझको बुलाएँगे? क्या देखना चाहोगे ऐसा, ऐसा नजारा? देखना है कि नहीं? देखना है कि नहीं? अरे बोलिए तो सही। हाँ, શું કરું, કહું કે નહીં? શું થશે પછી, શું બનશે? छोड़िए, आप प्रभु के राज्य में सुरक्षित सलामत हो। शत्रु के सारे पराक्रम पर आपको अधिकार दिया गया है और किसी से हानि नहीं होगी, यह वायदा भी दिया गया है साथ में। Hallelujah. So don't be afraid, भयभीत ना हो, दुष्टात्मा हो, कुछ भी हो, यीशु के नाम में बोल दीजिए, निकल जाएगा। हालेलुया। बट सिर्फ यही नहीं करना है। नहीं, चेलों ने बोला तेरे नाम से तो दुष्टात्मा भी निकल गई प्रभु, बट अभी वो सेवा तो बाकी थी जो प्रभु लेने वाले थे, है ना?
मार्टर्स नहीं हुए थे वो, शहादत नहीं, प्राणों को प्रिय न जाना, ऐसा कहा गया उनके लिए। उन्होंने अपने प्राणों को, अपने शौक को, अपनी हॉबीज को प्रिय नहीं जाना, उन्होंने यीशु और यीशु की बातों को प्रिय जाना है। हालेलुया। और कलीसिया के लिए बड़े दुख की बात है कि ऐसी बातें सिर्फ संडे को ही पसंद आती है सुनना, है ना। सीजनल क्रिश्चियंस जिसको बोला जाता है। बाकी दिनों में अरे भाई टाइम नहीं है या नौकरी नहीं करना है, ये नहीं करना है, वो नहीं करना है। हाँ करना है तो बाकी का समय कहाँ है? खाना पकाना है, स्कूल भेजना है बच्चों को, ये करना है, वो करना है। प्रभु ने आपको बचाया है और कहीं जा रहे हो, वहाँ नया चैप्टर शुरू होने वाला है, उसके लिए कितनी तैयारी है। हम वो क्या हम कह सकते हैं हम ईमानदार हैं? प्रभु ने जो आशीष दी, जो जिम्मेदारियां दी, उसके लिए वफादार है। तैयारी करें प्यारों। एक दो स्लाइड देखकर हम पूरा करें। क्यों प्रतिफल देना चाहता है, फाइनल ये समझकर हम पूरा करें। क्यों प्रतिफल, बोलिए क्यों प्रतिफल? उद्देश्य तो हमने समझ लिया नहीं, इसलिए ये न्याय होने वाला है, बट प्रतिफल क्यों देने वाले प्रभु? कोई कह सकता है वाई रिवॉर्ड? पुनर्नियम या तो व्यवस्था विवरण 16 और 16 में क्या लिखा है, पढ़े। वर्ष में यहूदी लोगों को ये, को ये ठहराया गया था, वर्ष में 3 बार, अर्थात अखमीरी रोटी के पर्व और अठवारों के पर्व और झोपड़ियों के पर्व, इन तीनों पर्व में तुम्हारे सब पुरुष, बोलिए सब, सब शब्द पर मैं भार मुकता हूं, सब, सब अपने परमेश्वर यहोवा के सामने उस स्थान में जो वह चुन लेगा जाए। जहां पर हमें जाना है ना, वहां जाने के लिए हम, हम सबको तैयार होने कैसे? और देखो, विथ एम्प्टी हैंड्स, खाली हाथ, छूछे हाथ कोई न उसके सामने आए। खाली हाथ नहीं जाना। सुन रहे हैं कलीसिया? खाली हाथ नहीं जाना रंजन बहन, बेटा खाली हाथ नहीं जाना। प्रभु ने आपको चुना है और प्रभु आपके ऊपर नजरें गड़ाए हुए हैं। खाली हाथ नहीं जाना, खाली हाथ नहीं जाना आप लोग, खाली हाथ नहीं जाना। मैं साफ बोल रहा हूं, ऑनलाइन सुन रहे हैं आप लोग, खाली हाथ नहीं जाना। सोनू, खाली हाथ नहीं जाना।
प्रतिफल प्रभु देगा, यहाँ पर भी देगा और वहाँ पर भी। क्यों? प्रकाशित वाक्य चार, इसका रहस्य यहाँ बताया, चौथा अध्याय नौ से ग्यारह में। जब वे प्राणी उसकी, मतलब परमेश्वर की जो सिंहासन पर बैठा है और जो युगानुयुग जीवता है, महिमा और आदर और धन्यवाद करेंगे, तब चौबीस सौ प्राचीन सिंहासन पर बैठने वाले के सामने गिर पड़ेंगे। क्या करेंगे वे? गिर पड़ेंगे और उससे जो युगानुयुग जीवता है प्रणाम करेंगे। They will worship him. कैसे? गिर कर। यहाँ पर तो कुर्सियाँ हैं, कैसे गिर सकते हैं हम? नहीं, हमारी कुर्सी हमें बहुत प्यारी है, हम कैसे गिर सकते हैं? हम तो छोटे हो जाएँगे। ना शर्माए, अगर आपको होगा ना कभी, आप साष्टांग दंडवत करिए प्रभु को, पूरी फ्रीडम है आपको, आपके घर में भी कर सकते हो आप। हम ऐसा करते हैं बिल्कुल बेखौफ, क्योंकि मैं और प्रभु ही होते और कौन देखने वाला होता है वहाँ। लिखा है कि यह कहते हुए और अपने युगानुयुग जीवता है प्रणाम करेंगे और अपने अपने मुकुट, बोलिए अपने अपने मुकुट सिंहासन के सामने यह कहते हुए डाल देंगे। अब पता चला व्यवस्था विवरण सोलह सोलह भी आगे पड़ा, खाली हाथ न जाए, पुरस्कार के लिए दौड़े, मेहनत करे। पौलुस कहता है कि बहुतों को सुसमाचार दूं, बट मैं नापसंद हो जाऊँ ऐसा ना हो। और इसलिए वो हमेशा अपने आप को नम्र बनाए रखता था प्यारो। हालेलुया। लिखा है कि इन्होंने क्या किया, इनको जो मुकुट मिले थे, जो प्रतिफल मिले थे, कहाँ रखे? परमेश्वर के सामने। हालेलुया। मुकुट क्यों है पता है? प्रतिफल वहाँ प्रभु को देने के लिए। वो दिया जाए उससे पहले आपको, आपको दिया जाएगा, ताकि आप उसकी हुजूरी में वहाँ स्वर्ग में दे सको। हालेलुया। कि ह-, हे हमारे प्रभु और परमेश्वर, तू ही महिमा और आदर और सामर्थ के योग्य है, क्योंकि तू ही ने सब वस्तुएँ सृजी और वे तेरी ही इच्छा से थी और सृजी गई। हालेलुया। आपका ठहराया हुआ काम, चुना हुआ काम आपका नहीं है, प्रभु ने आपको ठहराया है और उसको वफादारी, ईमानदारी के साथ पूरा करना, ताकि आपको पुरस्कार मिले, ताकि आपको रिवॉर्ड मिले और वहाँ जाकर वो रिवॉर्ड प्रभु को अर्पित कर सको। आप खाली हाथ जाओगे क्या होगा? आप सब देते होंगे प्रभु को, कितनी शर्म आएगी, मैंने क्या दिया प्रभु के लिए, मेरे पास कुछ नहीं है देने को। मैं, मैं आपको उस स्थान पर ले जाना चाहता हूँ प्यारो कि आप एहसास करो आप खाली हाथ हो और वहाँ पर कुछ नहीं आपको देने के लिए।
आप फील करें उस ट्रेजेडी को। सुधीर, फील that tragedy कि, कि नहीं है कुछ, खाली हाथ पहुँच गया हूँ मैं, प्रभु आ गया हूँ और सब लोग दे रहे, प्रभु ये मेरा मुकुट, प्रभु ये मेरा, ये मेरा जो प्रतिफल तूने दिया, ये, ये मैं तुझे देता हूँ। कुछ नहीं होगा लौटाने के लिए, क्या करेंगे हम? कितना शर्मिंदा वहाँ पर होना पड़ेगा हमें, कितना शर्मिंदा होना पड़ेगा। ये है वो लोग जो इस संसार में उस तरीके की लाइफ जिए कि उनको मुकुट मिला। नेक्स्ट सेशन में हम देखेंगे कैसे कैसे प्रतिफल है, बट ये प्रतिफल किस लिए प्रभु देने वाला है? उसको अर्पण करने के लिए। आपकी सुंदरता, आपकी ब्यूटी परमेश्वर को अर्पित करने के लिए है प्यारो। चाहे जो भी प्रभु को, प्रभु ने आपने, प्रभु से आपको मिला हो, प्रभु ने दिया है। आपका बिजनेस भी, आपकी नौकरी भी, आपकी ताकत भी। इरादे साफ कीजिए, नहीं है तो सेवा कर रहे हो, इरादे साफ रखकर सेवा करना, क्योंकि वे फंस जाएँगे जो साफ इरादे बगैर सेवा कर रहे हैं। उनका काम जल जाएगा और बड़ा लॉस होगा। हो सकता है मत्ती 7:21 से 23 में जो प्रभु ने बोला मैं तुम्हें जानता नहीं, वो भी सुनने की बारी आ जाए। So make your intentions pure और खाली हाथ न जाए वहाँ पर। प्रतिफल पाने के लिए उस दौड़ में, विश्वास की दौड़ में दौड़े, अपने आत्मिक जीवन को सच में बहुमूल्य समझे प्यारो। You are living not earthly life but spiritual life. और स्पिरिचुअल लाइफ जीने के लिए आपको बॉडी दिया है और वो बॉडी परमेश्वर की आत्मा का मंदिर है। आइए प्रार्थना करते हैं, अपने आप को प्रभु के चरणों में ले जाते हैं। अगर आपको थोड़ा भी लग रहा है कि मुझे परमेश्वर की ओर से प्रतिफल पाने के लिए मेहनत करनी है, उसकी सामर्थ को मांगे प्यारो। कोई आपको स्थान या सामर्थ नहीं दे सकता इस संसार में जब तक आपके लिए तैयार किया ना जाए। दाऊद को भी परमेश्वर ने सब रीति से तैयार करने के लिए सब कुछ, सारी सीढ़ियाँ तैयार की थी, बट चलना दाऊद को था। 15 से 20 साल उस राजा बनने के लिए उसको लगे थे। 15 से 20 साल की प्रोसेस लगी थी उसको। मूसा को 40 साल की प्रोसेस से, कष्टदायक प्रोसेस से गुजरना पड़ा था कि वो प्रभु के लिए एक उपयोगी पात्र बन पक-, बन पाए। आप कहिए प्रभु से, मुझे खाली कर प्रभु, मेरा सेल्फ, मेरा स्व, मेरा आई, मेरा ईगो, जो मेरी नौकरी से, मेरे बिजनेस से, मेरी सुंदरता से, मेरी किसी भी अच्छाई से आया है, यीशु के नाम में ये ईगो खत्म हो, ताकि मैं खाली बन जाऊँ प्रभु और तेरी आत्मा का वाहक बन सकूँ प्रभु। तेरी आत्मा की भरपूरी को लेकर, कैरी करके, तेरी ग्लोरी को लेकर मैं चल सकूँ प्रभु, जी सकूँ मेरे परिवार में, मेरे आसपास के लोगों में और मेरे जॉब प्लेस पर, मेरे बिजनेस में। मुझे तेरी ग्लोरी के साथ चलना है, महिमा के साथ चलना है। मुझे मेरी ग्लोरी नहीं चाहिए प्रभु, मुझे तेरी ग्लोरी चाहिए प्रभु। मैं इस संसार में मेरी नहीं पर तेरी महिमा के लिए हूँ और तुझे प्रसन्न करने के लिए हूँ प्रभु। मैं लोगों का फेवर, प्रशंसा पाने के लिए नहीं हूँ, मैं तेरी प्रशंसा पाने के लिए अलग किया हुआ व्यक्ति हूँ। मुझे या मेरे काम को लोग सराहे या ना सराहे, तारीफ करे या ना करे, बट तू करे प्रभु, मैं ये चाहता हूँ। आप कहे, आपकी दिल की प्रार्थना को जाहिर करे। शांत ना बैठे प्यारो। आप, आप में से बहुत सारे लोगों को परमेश्वर ने चुना हुआ है, बट शैतान नहीं चाहता है और इसीलिए वो आपको इग्नोर, आपको अनजान बने रहने के लिए आपके सामने जाल बिछाए हुए हैं। आप उस जाल को समझ लीजिए ताकि आप उसमें से बचकर, उस सत्य को जानकर, छुटकारा पाकर यीशु के राज्य में बड़े पैमाने में इस्तेमाल हो पाओ। हालेलुया। प्रभु ने यहाँ पर ऐसे लोगों को रखा है जो बड़े मुकुट पाने के लिए है, एक नहीं कई मुकुट पाने के लिए लायक है, बट यहाँ वहाँ तक ले जाने वाला पवित्र आत्मा है। उसका जितना सुनोगे, उसको जितना सरेंडर करोगे, आप उतना काबिल बन पाओगे परमेश्वर के लिए। यूँ ही दाऊद को प्रभु ने चुन नहीं लिया था। बड़े-बड़े लोग थे, पर प्रभु की नजर तो उस पर थी जो निर्दोष और प्योर इंटेंशन के साथ प्रभु की महिमा अकेले अकेले भी कर रहा था। कोई ऐसी ख्वाहिश ना रखे कि मैं जो कर रहा हूँ सब सेवक और सब लोग, सभी मेरे साथ के कलीग्स देखे और मेरी तारीफ करें। प्रभु तारीफ की झड़ी बरसा देगा जिस दिन आप प्रभु की महिमा के लिए अपने आप को बिल्कुल अलग कर दोगे और बिल्कुल अलग रखोगे। Hallelujah, hallelujah. प्रभु हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, क्योंकि आप हमारे काम, हमारे परिश्रम और हर एक दुख और हर एक धीरज को जानते हो। कहाँ हम निष्फल रहे हैं वो भी आपको पता है, और कहाँ हम सफल रहे वो भी आपको पता है। परमेश्वर आपको सब पता है कहाँ हमने हमारी स्वार्थ को देखकर सेवा की है। आपको साफ पता है कि कहाँ हमने अपने आप को ऊँचा किया है। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं आज हमारे मैं को आप खत्म करें परमेश्वर, हमारे मैं को खत्म करें परमेश्वर।
चाहे जो भी स्थिति से गुजरना पड़े, बट प्रभु हमारे मैं को आप खत्म करें पिता, ताकि हमारी कलीसिया तेरे सामने उस प्रतिफल को लेकर उसको अर्पण करने लायक बन सके। परमेश्वर आप कहे प्रभु मुझे तेरे सामने खाली हाथ नहीं आना है, मुझे कुछ ऐसा करके आना है कि जिससे मैं स्वर्गीय प्रतिफल पाऊँ जो मैं तेरे सामने रख सकूँ। हो हालेलुया। प्रभु हम दुआ करते पिता, भले ही ये लोग समझ रहे हो कि मुझसे कुछ नहीं हो पा रहा है, भले ही उन वे सोच रहे हो कि मैं निर्बल हूँ, मेरा क्या, मेरा क्या वजूद। जो आप ऐसा सोच रहे हो, परमेश्वर आप ही को कह रहा है कि मैंने ही तुझे अलग किया है, मैंने ही तुझे अलग किया है। अगर कोई पेन में से गुजर रहा है, सौभाग्य समझे कि प्रभु आपके जीवन में काम कर रहा है। कोई दर्द को लेकर गुजर रहे हो, प्रभु आपके जीवन में काम कर रहा है। मैं फिजिकल पेन की बात नहीं कर रहा हूँ, शायद आप किसी को कह नहीं पा रहे हो। आदत डालिए कि सारा बोझ यीशु को दे दो। आप प्रभु से कहे मैं निर्बल हूँ, मुझे तेरे सामर्थ्य की जरूरत है, मुझे एक सफल और एक गंभीर आत्मिक जीवन जीने के लिए मुझे पवित्र आत्मा तेरी जरूरत है, तू मेरी सहायता कर। वो जरूर सहायता करेगा प्यारो। वो इब्राहिम की संतानों को हाथ बढ़ाता है प्यारो, वो हाथ बढ़ा रहा है और वो आपको आगे बढ़ाना चाहता है। ऑनलाइन अगर आप सुन रहे हो, अपने हाथ को उठाकर उस यीशु के हाथ को पकड़ लीजिए। आप पकड़ सकते हो विश्वास के स्टेप के रूप में अपने हाथ को बढ़ाकर यीशु का हाथ थाम ले, थाम ले प्यारो, यीशु का हाथ, उस बढ़े हुए हाथ को पकड़ लो प्यारो। सिंबल के रूप में अपने हाथ को बढ़ाइए और पकड़ लीजिए। वो यीशु ने अपने हाथ को बढ़ाया हुआ है, आपको उसकी महिमा के लिए चुना है। और प्रभु उस कॉलिंग के लिए आपकी आँखों को खोले। आप कहे उससे अभी, प्रभु मेरे कॉलिंग के लिए मेरी आँख को खोल ताकि मैं उस बुलाहट के अनुसार जी सकूँ। मुझे उस बुलाहट में चलने के लिए तू अनुग्रह दे। मेरी आँखों को खोल प्रभु, मेरी आँखों को खोल ताकि उस बुलाहट को मैं समझ लूँ। मुझे भली भांति यत्न करने के लिए प्रभु उस, उस, उस कॉलिंग को सिद्ध रूप से समझने के लिए तू मेरी सहायता कर प्रभु।
यीशु के नाम में हम आज मांगते परमेश्वर, यहाँ उपस्थित एक भी व्यक्ति तेरे सामने प्रतिफल पाए बगैर न रहे। आज हम प्रार्थना करते परमेश्वर। प्यारो, ये प्रार्थना हम कर रहे हैं, बट प्रतिफल पाने के लिए मेहनत आपको करनी है। उद्धार मुफ्त में मिला है, बट प्रतिफल मुफ्त में नहीं मिला है। प्रतिफल बलिदान मांगता है। आप कितना बलिदान दे सकते हो प्रभु को महिमा करने के लिए? जितना बलिदान दोगे उतना बड़ा प्रतिफल आपका होगा वहां पर। यीशु के नाम में आज हम मांगते परमेश्वर, आप तैयार कीजिए हमारी कलीसिया को परमेश्वर। इस छोटे झुंड की प्रभु आप अगुवाई करें पवित्र आत्मा, चाहे वो घर पे हो, चाहे बिजनेस प्लेस पर हो, चाहे नौकरी के प्लेस पर हो, चाहे वो कॉलेज में हो, चाहे स्कूल में हो, चाहे वो ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन कर रहे हो, यीशु ये आवाज हमेशा उनके कानों में गूंजती रहे कि मैंने तुझे चुना है, मैंने तुझे अलग किया है और तू मेरा है, तू संसार का नहीं है, तू किसी का नहीं, तू सिर्फ मेरा है और मैं मेरी महिमा तेरे जीवन से लेने वाला हूं। ये आवाज इनके कानों से बंद ना हो, यीशु के नाम में इनके कान खुल जाए, यीशु के नाम में खुल जाए। शैतान की आवाज के लिए इनके कानों को मैं बंद करता हूं और स्वर्गीय आवाज के लिए इनके कानों को मैं खोलता हूं। ओ हालेलुया। आप कहे प्रभु मुझे उस स्वर्गीय दर्शन को दिखा। अगर आपकी आंख ठोकर खा रही है तो कहे परमेश्वर ऐसी चीजों को तू कट इट डाउन, तू कट कर उसको, ताकि मैं उस दर्शन को देख सकूं जो पौलुस ने देखा, ओ परमेश्वर जो पतरस ने देखा, जो स्तिफनुस ने देखा। परमेश्वर प्रभु यीशु के नाम में आज हम मांगते हैं, यीशु के नाम में आंखें खुल जाए, आत्मिक आंखें खुल जाए यीशु के नाम में, ताकि हमारी मेहनत, हमारे प्रयास प्रभु सब कुछ तुझसे प्रतिफल, तुझसे, तुझसे फेवर और तुझसे प्रशंसा पाने के लिए ठहरे परमेश्वर। हमारी मेहनत आधी अधूरी ना रहे परमेश्वर, हमारी मेहनत प्रभु पूरे पूरे शक्ति से, पूरे बुद्धि से, पूरे सामर्थ्य से, ओ पूरे मन से प्रेम करने वाली हो परमेश्वर। ओ प्रभु हम कभी ना भूले कि आपने हमसे जो प्रेम अपेक्षा की है वो प्रेम हम किसी भी हालत में ना छोड़े आपसे करना। हम एफेसस की कलीसिया की माफक सुनना नहीं चाहते प्रभु कि तूने पहला प्रेम छोड़ दिया है। प्यारो, मिनिस्ट्री होती रहेगी, एक्टिविटीज होती रहेगी, प्रवृत्तियां होती रहेगी, हो सकता है पहला प्रेम छूट जाए। उस प्रेम के साथ सेवा करना ताकि यीशु कहे कि तू थोड़े में विश्वास योग्य ठहरा है, मैं तुझे बहुतों पर अधिकारी ठहराऊंगा। आपका नया चैप्टर राह देख रहा है, बट वो चैप्टर कैसा होगा वो आपकी ईमानदारी प्रभु के साथ की चाल में तय करेगा। प्यारो, आप कहे मुझे ईमानदार बना प्रभु, प्रभु मुझे वफादार बना प्रभु, मुझे विश्वास योग्य दास बना प्रभु। कहें मुझे विश्वास योग्य दास बना। मांगे प्यारो, शांत ना बैठे। क्यों शांत बैठे हो आप? आप खड़े होकर मांगे, पुकार सकते हो। वो यीशु, वो पवित्र आत्मा आपके बाजू में खड़ा है। आप मांगे प्यारो यीशु के नाम में। हम क्या मांगते हैं? क्या अर्थली ब्लेसिंग मांग रहे हो आप? ये, ये पृथ्वी की आशीष? ओ प्यारो, ये तो स-, एक शब्द से प्रभु ने बनाई है। वो शब्द एक बोलेगा और आपके सामने हाजिर हो जाएगा सब। वो आपको तैयार करेगा प्यारो। आप उसकी साथ की वफादारी मांगे प्यारो। देखिए प्रभु आपको कहां पहुंचाता है। पहले उसके राज्य को और उसकी धार्मिकता की खोज जो करते हैं वो ही बाकी चीजें ऐड होती हुई देख पाते हैं। उसके बगैर बाकी के सारे लोग मांगते कटोरे के साथ रह जाएँगे। उसके धर्म और न्याय को खोजने वाले बनिए। प्रभु को बाहर न खड़े रहने दीजिए, प्रभु को आपके दिल में स्थान दीजिए। और खाबा सांदाला लाबा शेखा राबा सेबो रिबासा खाता खाले बेसेने रखो रिबानेत्सा खाले लो। प्रभु यीशु के नाम में हर एक वो जंजीर जो रीति रिवाज के रूप में बंधी है, यीशु के नाम में टूटे। हर एक मानसिक ग्रंथियाँ टूटे यीशु के नाम में। Replace their thoughts with your word only Lord. O Prabhu, earthly wisdom नहीं चाहिए हमें, हमें स्वर्गीय विजडम चाहिए तेरी महिमा के लिए। यीशु के नाम में हमें अर्थली विजडम नहीं चाहिए जो विभाजन लाता है, जो मतभेद उत्पन्न करता है, जो झगड़े उत्पन्न करता है। प्रभु ऐसा विजडम हमें चाहिए प्रभु हमारी कलीसिया को, जो तेरी ओर से हो प्रभु। यीशु के नाम में हम मांगते परमेश्वर, आपकी सामर्थ्य से आपके लोगों को भरते जाइए प्रभु। जो डेस्टिनी, जो लक्ष्य, मुकाम इनके लिए आपने तैयार किया है, उस मुकाम की राह पर उस उनको मोड़े, यीशु के नाम में मोड़े जाए। यीशु के नाम में उन गलत डेस्टिनी को मैं रद्द करता हूँ आज। यीशु के नाम में हर एक गलत लक्ष्य को मैं तोड़ता हूँ आज। शैतान ने जो जाल बिछाया उसको मैं तोड़ता हूँ यीशु के नाम में। यहाँ के जवानों को भटकाने वाली आत्मा को मैं यीशु के नाम में डांटता हूँ, दूर हो जाए यीशु के नाम में। ये चुने हुए लोग हैं, चुना हुआ परिवार है और परमेश्वर ने अपनी महिमा के लिए इनको चुना है। यीशु के नाम में तू हट जा इनकी लाइफ में से। Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Side track करने वाली आत्मा को यीशु के नाम में मैं तोड़ता हूँ, उसकी युक्ति को। ओ रिबासा खांदा बाला लाबा शेबा रबा सखानी ना खाबा से रिमांदे खोलो बशे किनारा। ओ यस लॉर्ड जीसस, हम दुआ करते परमेश्वर, तेरे बच्चों को तेरी महिमा के लिए अलग रहना सिखा प्रभु।
वो हर एक फैसले में तय करे कि ये मेरे प्रभु को महिमा देता है कि नहीं देता है। चाहे वे हमारी खुशियाँ भी क्यों ना हो, अगर हमारी खुशियाँ तुझे महिमा नहीं देती है तो ऐसी खुशियाँ हमें नहीं चाहिए परमेश्वर। हम यीशु के नाम में ऐसी खुशियाँ आज मांगते हैं जिससे सिर्फ तेरी महिमा हो प्रभु। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं, यहाँ कोई भी बीमार हो, यीशु के नाम में आज मैं बोलता हूँ प्रभु के दास होने के नाते हम मिलकर कहते हैं चंगे हो जाए यीशु के नाम में। बीमारी की आत्मा तू जहाँ से आई है, यीशु के नाम में तुझे आज्ञा देता हूँ, तू लौट जा और फिर वापस ना आना। यीशु के नाम में इनके परिवारों में से दूर हो जाए यीशु के नाम में। ओ रिबासा खाला लालाबा, ओ उस पैदा की गई उस हर एक बीमारी को मैं यीशु के नाम में उसके बॉन्डेज को हम तोड़ते हैं यीशु के नाम में। I break it in the name of Jesus. रीमा सेबा नामा सेखलोलबा। यीशु के नाम में हम तोड़ते हैं प्रभु तेरी महिमा के लिए। प्रभु ये खड़े हो जाए, उठ खड़े हो जाए यीशु के नाम में और प्रभु की महिमा करे। प्रभु इनके परिवार, इनके लोग, इनके हस्बैंड, इनकी वाइफ यीशु के नाम में महिमा करे प्रभु की। डिप्रेशन की आत्मा तुझे डांटता हूँ मैं, दूर हो, दूर हो यीशु के नाम में। ओ चिंता की आत्मा में तुझे धमकाता हूँ यीशु के नाम में, तू दूर हो। भय की आत्मा, भय का माहौल पैदा करने वाली आत्मा, मैं House of Prayer में बैन जाहिर करता हूँ। House of Prayer की कलीसिया में मैं बैन बोलता हूँ तुझे। भय की आत्मा, तुझे कोई अधिकार नहीं है एक भी परिवार को छूने का। एक भी तीर तेरा इस एक परिवार पर नहीं आएगा। मैं वापस लौटाता हूँ सारे तीरों को। I cut it in the name of Jesus. Rima सबा थखा लबा संदररा। अन्य भाषा में बोले प्यारो, अन्य भाषा में प्रहार करे यीशु के नाम में। कोई महामारी कलीसिया के सामने टिक नहीं सकती है। कलीसिया में वो पावर है जो यीशु ने दिया है, जो यीशु का है। यीशु की भरपूरी कलीसिया में उंडेली गई है, वचन ये कहता है। उस भरपूरी को बाहर लाइए, बोलिए यीशु के नाम में। कोई भी, कोई भी टिक नहीं सकता है यीशु के नाम में। कलीसिया के हर एक प्रार्थनाओं को वहाँ पहुँचाने से कोई भी नहीं रोक सकता है। ओ हालेलुया। पाँच बजे जो लोग इकट्ठा होते हैं, आपकी प्रार्थनाओं को प्रभु शार्पन करने जा रहा है। आपकी प्रेयर, आपकी प्रेयर लाइफ को आप सराहे प्यारो। प्रभु से पूछे मैं कैसे प्रार्थना करूँ, प्रभु आपको सिखाएगा। बनी बनाई प्रार्थना करना छोड़े, बनी बनाई रीत रिवाजी प्रार्थना करना छोड़े प्यारो। उस समय बैठकर पवित्र आत्मा से पूछे, प-, प्रभु पवित्र आत्मा आपको सिखाएगा प्यारो। ये मेरे शब्द नहीं है, यीशु के नाम में, यीशु के नाम में आपको उठा रहा है। ओ हालेलुया।
बड़े बड़े गढ़ों को प्रभु तोड़ने वाला इस साल में आपकी प्रार्थनाओं से, आपकी दुआओं से, आपकी प्रार्थनावादी जीवन को कमजोर ना समझे। प्रभु अद्भुत काम कर रहा है प्यारो, अद्भुत काम कर रहा है। आप तैयार करें जो पांच दस मिनट की प्रार्थना कर रहे हैं, अनुग्रह मांगे, मुझे दस मिनट नहीं प्रभु यीशु के नाम में मुझे एक घंटा चाहिए, क्योंकि यीशु ने मिनिमम एक घंटा बोला है अपने बच्चों को, तू एक घड़ी भी मेरे लिए नहीं जाग सकता है। प्रभु का प्रभु पतरस को यह कहते हैं, आपके लिए परमेश्वर ने जो ठहरा है उस समय को पकड़े प्यारो, तभी उस आत्मिक सफलता को देखोगे प्यारो, आप उन खुले द्वारों को देखोगे जो शैतान ने बंद करवाए हैं। यीशु के नाम में बहुत कुछ ऐसा है जो प्रभु का अभिषेक तोड़ेगा, और बहुत कुछ ऐसा है जिसको आपको तोड़ना पड़ेगा, आपको हासिल करना पड़ेगा, बट प्रभु उसके लिए आपको आत्मा की सामर्थ्य से भरपूर कर रहा है। यीशु के नाम में हर एक प्रेयरफुल वॉरियर को मैं यीशु के नाम में माँगता हूं, परमेश्वर आप आशीषित करें उनके शब्दों को, उनकी बोली को, उनके, उनके शब्दों को, उनके व्यवहार को आप आशीषित करें यीशु के नाम में। उनका पारिवारिक व्यवहार यीशु के नाम में शांतिपूर्ण और आशीषदायक और चंगाई से भरे हुए शब्दों का बन जाए यीशु के नाम में। प्रभु सही चुनाव करना सिखाइए प्रभु। प्रभु, प्रभु एसाव की माफक अपनी विरासत को खोने वाले ना बनाइए प्यारो। हमेशा आपकी बातचीत के लिए प्रभु का अनुग्रह मांगना। प्रभु ने आपको अलग किया हुआ है। आपके शब्दों से जैसे एसाव ने विरासत खो दी, आप खो सकते हो। इसको संभाले, बहुमूल्य मोती प्रभु ने आपको दिया है। आपके पीछे दूतों की फौज खड़ी हुई है, वो फौज आपकी प्रार्थनाओं की राह देख रही है। Hallelujah, hallelujah. प्रभु हम दुआ करते परमेश्वर, कोई भी आर्थिक कर्जे में फंसा हुआ हो यीशु के नाम में उस कर्जे के बंधनों को हम तोड़ते हैं यीशु के नाम में। हालेलुया। हमारी कलीसिया के जो बच्चे शादी की राह देख रहे हैं, उनके पात्रों को अलग रखने वाली दुष्ट आत्मा को मैं यीशु के नाम में धकेलता हूं बाहर। Get lost from this church in the name of Jesus. यीशु के नाम में इस साल में हमारे जवान भाई बहन यीशु के नाम में उनके लिए जो आपने पात्र तैयार किए हैं, सारी राहें खुल जाए उनके लिए यीशु के नाम में। वे पाए परमेश्वर इस साल में, और प्रभु फूले फले और प्रभु तेरी महिमा के लिए अलग आशीषित संतान ठहरे परमेश्वर। हम मांगते परमेश्वर, जो लोग मैरिज लाइफ में है परमेश्वर, उनकी मैरिज लाइफ को आप आशीषित करें, उनकी मैरिज लाइफ को ब्लेस करें परमेश्वर यीशु के नाम में। यीशु के नाम में रिसीव करें अपनी चंगाई को, मैरिज लाइफ की चंगाई को रिसीव करें यीशु के नाम में। इमोशनल हीलिंग को रिसीव करें यीशु के नाम में। यीशु के नाम में उस दुष्ट आत्मा को डांटे जो आपके मैरिज लाइफ में झगड़े करवाता है, डांटे, डांटे, आपने उसको स्थान दिया है, धमकाए उसको यीशु के नाम में। मेरे परिवार में तेरा कोई वजूद नहीं है, तू निकल झगड़ा कराने वाली आत्मा यीशु के नाम में निकल जा, निकल जा यीशु के नाम में।
डांटे, आप खुद डांटे प्यारो, यीशु के नाम में निकल जा। ओ हालेलुया। परमेश्वर ने आपके पात्रों को एक दूसरे के साथ खड़ा रखने के लिए आपको जोड़ा है, आपको ऊंचा नीचा बनाने के लिए नहीं। यीशु चाहता है जितने आप भरपूर हो उतना ही आपका पात्र भी भरपूर हो। आप कहे यीशु के नाम में मेरे पात्र के खिलाफ काम करने वाली आत्मा को यीशु के नाम में मैं तोड़ता हूं। हर एक भय की या तो, या तो बांधने वाली आत्मा, जो एक दायरे में बांध रखने वाली आत्मा है, यीशु के नाम में मैं उस दायरे को तोड़ता हूं। रहोबोत के खुदा विशालता ला इनकी स्पिरिचुअल लाइफ में। कहे प्यारो, मेरे लाइफ पार्टनर की लाइफ में मैं विशालता को बोलता हूं, रहोबोत बोलता हूं यीशु के नाम में। हालेलुया। प्रभु तेरी महिमा हो प्रभु इनके जीवनों से प्रभु। Thank you प्रभु, आपकी बातचीत, आपकी मुलाकात के लिए प्रभु, आपकी समझ और शिक्षा के लिए धन्यवाद करते पिता। हमें आपकी महिमा के अद्भुत पात्र बनाए, यीशु के नाम में हम दुआ करते हैं, इसे कबूल कीजिए, आमीन। आइए प्रभु की सिखाई हुई प्रार्थना साथ मिलकर बोलेंगे। वो આકાશમાં અમારા બાપ, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તમારું રાજ્ય આવો, જેમ આકાશમાં તેમાં પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. દિવસની અમારી રોટી આજ અમને આપો. જેમ અમે અમારા અપરાધીઓને માફ કર્યા છે એમ તમે અમારા અપરાધ અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષામાં ન લાવો, પણ ભૂંડાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કે રાજ્ય તથા પરાક્રમ તથા મહિમા સર્વદા તારી છે. આમીન. अब उस महान पिता परमेश्वर का अद्भुत अनुग्रह, उसका असीम और गहरा प्रेम, यीशु मसीह का साथ और उसकी कृपा और उसका अनुग्रह और पवित्र आत्मा की सहभागिता आज से लेकर हमेशा House of Prayer की कलीसिया और ऐसे हर एक विश्वासी जिन्होंने अपने आप को संसार से और समाज से लोगों से अलग किया है और वफादारी से चल रहे यीशु के नाम में उन पर बनी रहे। आमीन।